नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं प्रियंका Examt20 channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। VDO Re-exam की मॉक टेस्ट सीरीज चल रही है इस चैनल पर। प्रीवियस ईयर पेपर जो कि हिंदी के ऑलरेडी करा दिए गए हैं और ये मॉक टेस्ट हिंदी का ही मैं करवा रही हूँ। लगातार आप डेली प्रश्न पत्र सॉल्व कर पा रहे हैं, प्रैक्टिस कर पा रहे हैं, जिसमें जैसा कि एग्ज़ाम पैटर्न है उसी के अकॉर्डिंग 50 क्वेश्चन की सीरीज़ रहती है, जिसमें हिंदी के 50 प्रश्न मैंने लिए हुए हैं, उन्हीं को हल करना होता है। इस प्रकार से हमने कुछ प्रश्न पत्र ऑलरेडी सॉल्व किए हुए हैं, आप चैनल पर जाकर के विजिट कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। इसमें जो कि परीक्षा का पैटर्न है VDO Re-exam का, जो कि UPSSSC करा रही है, उसमें 3 सब्जेक्ट्स हैं, जीएस, हिंदी और रीजनिंग। तीनों से 50-50 प्रश्न आते हैं, 2 मार्क्स के, टोटल 150 प्रश्न होते हैं, 300 मार्क्स का पेपर होगा। ठीक है, इसी में इसीलिए हम लोग सबसे पहले हिंदी को सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पर यदि आप हिंदी को मेरे साथ तैयार करते हैं तो आप अपना कॉन्फिडेंस भी बूस्ट कर पाएंगे और इसी से ही आपके प्रश्न पत्र में भी प्रश्न देखने को मिलेंगे। इससे बाहर कोई भी प्रश्न नहीं होंगे। आप यहाँ पर प्रश्न तो तैयार करते ही करते हैं, उसके साथ जो एनालिसिस होती है उसके साथ आप क्या करते हैं और भी जो उससे रिलेटेड टॉपिक है उनको भी पढ़ पाते हैं। तो आप चाहें तो और भी practice सेट मेरे साथ में सॉल्व कर सकते हैं जो कि पहले से अवेलेबल है, उनको भी देखिए। प्रीवियस ईयर पेपर ज़रूर लगाइए जिससे आपको पता चले कि परीक्षा का पैटर्न कैसा रहेगा, कैसे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और किन किन टॉपिक से प्रश्न आते हैं। उसके साथ साथ रिवीजन कीजिए अपने टॉपिक्स का जो भी आपने पढ़ रखा है और practice सेट लगाइए। चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं। ये हिंदी का मॉक टेस्ट है, 50 प्रश्न हैं, पचासों प्रश्न को आप मेरे साथ हल कीजिए, अपने स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अभी कोई गलती होती है तो आप आसानी से सही कर सकते हैं और वहाँ पर जाकर के पेपर में अच्छा पेपर करके आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आधुनिक भारतीय भाषा का विकास मागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है? यहाँ पर पूछा गया किसका नहीं हुआ है। पिछली बार जो प्रश्न हमने सॉल्व किया था उसमें था अवधी भाषा किस अपभ्रंश से विकसित हुई है। आज पूछा गया मागधी अपभ्रंश से कौन सा नहीं है। ऑप्शन में दिया गया है बिहारी, बंगाली, मराठी या फिर उड़िया। इन चारों में से बताना है कौन सा उत्तर सही होगा। देखिए बिहारी, बंगाली, उड़िया और इसके साथ असमिया जोड़ लीजिए। इन सबको अगर आप मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये मागधी अपभ्रंश से हुआ है। कौन सा नहीं हुआ है? ये है मराठी। ये किससे हुआ है? ये मागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है, जबकि महाराष्ट्रीय अपभ्रंश से हुआ है। याद रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी है, नभमंडल, निर्वाण, अंतापुर या फिर विषाद, इसमें से बताना है। तो देखिए अशुद्ध वर्तनी में निर्वाण, विषाद और अंतापुर ये सारे सही लिखे हुए हैं, किंतु जो नभमंडल है वो नभमंडल नहीं होता है, नभोमंडल होता है।
राइट। अगला प्रश्न है सूर्योदय। सूर्योदय का संधि विच्छेद क्या है? सयोधन उदय या दय, ऑप्शन बी है सूर्य प्लस उदय, ऑप्शन सी है सूर्य प्लस उदय और ऑप्शन डी है सूर्य प्लस उदय। सही से बताना है। देखिए इसका संधि विच्छेद क्या होगा? सूर्य धन उदय, अ प्लस उ मिल करके क्या बनाएंगे? ओ। अ प्लस उ मिल करके क्या बनेगा? ओ। तो पहचानिए इनमें से कौन सी संधि है। ये जो हमने संधि विच्छेद किया इसमें गुण संधि है। कौन सी है? गुण संधि। अब ये गुण संधि होती क्या है सबसे पहले समझिए। इस गुण संधि में या गुण संधि में आप क्या होता है ये याद करिए, आ या आ के साथ, आ या आ के साथ कोई भी स्वर जैसे कि ई या बड़ी ई आए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ठीक है, ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, अगर उ या बड़ा उ मिले तो क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। और उसके साथ यदि री आ जाए तो अर हो जाएगा। गुण संधि याद रहेगी। अ या बड़ा आ के साथ ई या बड़ी ई आए, उ या उ आए, री आए तो क्या होगा? ई या बड़ी ई के साथ ए बन जाएगा उसके स्थान पर। उ के साथ क्या बनेगा? उसको हटा करके ओ हो जाएगा। री के बाद क्या आ जाएगा? अर। ये गुण संधि का जो परिभाषा है मैंने बताई है और इसका उदाहरण हमने पढ़ा है सूर्योदय। ठीक है, सूर्योदय। अगला प्रश्न है च वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? देखिए एक एक करके संधि ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। जितने भी प्रश्न आते हैं वो संधि मैं पूरी तरह एक्सप्लेन कर देती हूँ। जो भी टॉपिक दिया गया उस प्रश्न के माध्यम से मैं बाकी चीज़ें आपको उसको एक्सप्लेन कर देती हूँ तुरंत ही, जिससे आपको याद हो जाए। च वर्ग का उच्चारण मुंह के किस भाग से होता है? देखिए आप कोई भी अगर आपको वर्ण दिया गया है आप उसको मुख से उच्चारित करके जरूर देखिए, है ना। और अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है वर्णमाला में, उसकी क्लास अवेलेबल है, चैनल पर जाइए, वर्णमाला की क्लास देखिए, पूरी वर्णमाला तैयार कीजिए। इससे प्रश्न हर बार पूछे जा रहे हैं और इस बार भी पूछे जाएंगे, ये कंफर्म है। तो आप उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, दोबारा दिक्कत ना हो। च वर्ग क्या होता है? च, छ, ज, झ, इ, ये किस वर्ग में आते हैं? च वर्ग में। अब ये तालु वाले शब्द हैं, माफ़ कीजिएगा वर्ण है, कंठ हैं, ओष्ठ हैं या दांत से बोले जाते हैं। देखिए ये है च, छ, ज, झ, जिह्वा का जो भाग है ऊपर तालु में स्पर्श कर रहा है, तो क्या हो जाएगा? तालु, यहाँ इसका तालव्य है। अब च, छ, ज, झ, इ के साथ साथ भी और भी हैं, ई, बड़ी ई, या और श, ये सारे भी क्या हैं? तालव्य हैं, तालु से बोले जाते हैं। तो चा वर्ग, ई, ई, य और शा, ये सारे क्या हैं? तालव्य हैं। अगला है वर्ण विच्छेद दिया गया है और इन ध्वनियों को मिला करके जो शब्द बनेगा वो बताना है। जैसे ये है द, का और शा मिल करके क्या बनाएंगे। देखिए सबसे पहले तो ये देख लीजिए, आधा का और शा पूरा मिल करके बनाता है क्ष। सबसे पहले ये वर्ण विच्छेद याद रखिए। कोई भी वर्ण विच्छेद होगा कैसे लिखा जाएगा, जैसे कोई व्यंजन है उसको कैसे लिखते हैं। दा को लिखने के लिए हम क्या करेंगे, द प्लस अ, इसमें टूटेगा तो ये क्या हो गया द और पीछे लिखा हुआ क्ष, दक्ष। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? दक्ष। दाक्ष, दक्षा, दक्ष, ये सब गलत है।
नेक्स्ट है, गायक में कौन सी संधि है? फिर से अगली संधि विच्छेद आ गई है और इसी के साथ साथ हम लोग एक एक संधि डिस्कस करते जा रहे हैं। गायक में सबसे पहले एक काम करिए, गायक को तोड़िए, संधि विच्छेद कीजिए, फिर बताइए यण संधि है, अयादि संधि है, गुण संधि है या फिर दीर्घ संधि है, इनमें से बताना है। तो गायक होता है गय धन अक, ये इसका वर्ण विच्छेद है, मतलब ए प्लस आ मिलकर के क्या बन गया है, आय, गायक हो गया ना, आय। कौन सी हो जाएगी? अयादि संधि। अयादि संधि, अयादि संधि में होता क्या है, इस संधि के अनुसार ए, ऐ, ओ, औ, इनके बाद कोई भी भिन्न स्वर आ जाए तो इसके जगह पे क्या हो जाएगा, ए की जगह पे ऐ हो जाएगा, ए की जगह पे क्या होगा, ऐ। ऐ की जगह पे अभी हमने देखा आय हो जाएगा, ओ की जगह पे क्या होगा फिर, अब, औ की जगह पे आव हो जाएगा। कौन सी है? अयादि संधि। दोनों संधि आज हम लोगों ने पढ़ ली है, इनको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिए। इसका उदाहरण गायक, नायक। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। हस्तक्षेप, निरोग, निष्पक्ष और अक्षौहिणी, इन सबको कैसे लिखते हैं ये देखना है और शुद्ध वर्तनी बताना है। देखिए हस्तक्षेप, हस्तक्षेप लिखा जाता है ना कि हस्ताक्षेप, तो यहाँ पर जो बड़े आ की मात्रा है वो हटा लीजिए, है ना, तो हस्तक्षेप गलत है। निरोग में बड़ी ई की मात्रा लगेगी ना पे, ना कि छोटी ई की, तो निरोग भी गलत हो गया। निष्पक्ष सही लिखा हुआ है। अक्षौहिणी नहीं होता, अक्षौहिणी होता है, औ की मात्रा लगेगी। ओके, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा सेवन का। अगला प्रश्न है, वा का उच्चारण स्थान क्या है? कोई भी वर्ण दिया जाए सबसे पहले मुख से उच्चारित कीजिए, फिर सोचिए। वाह, वाह जब आप उच्चारित करते हैं दांत कहाँ छू रहा है, ओंठ पे छू रहा है, उच्चारित करके देख लीजिए। तो दंतोष्ठ है, तालु है, मूर्धा से बोला जा रहा है, कंठ से। आप वाह उच्चारित करेंगे तो दांत और ओठ मिल रहे हैं, इनको क्या बोलेंगे, दंतोष्ठ। कौन सा व्यंजन है? दंतोष्ठ व्यंजन है वाह। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में विराम चिन्ह का प्रयोग गलत दिया गया है, ये पहचानिए। चलिए पहले उदाहरण पढ़ लेते हैं सारे। तुम घर जा रहे हो, तुम घर जा सकते हो, ये दिया गया है। दूसरा दिया गया है, मोहन अब तुम घर जा सकते हो। पहला था तुम जा रहे हो, माफ़ कीजिएगा। दूसरा है मोहन अब तुम घर जा सकते हो। तीसरा ऑप्शन है हे ईश्वर सबका कल्याण हो। ऑप्शन डी है आप शायद पटना के रहने वाले हैं। ऑप्शन ए बी सी तीनों करेक्ट हैं, लेकिन डी गलत है। यहाँ पे कोई निश्चितता नहीं है, अनिश्चित है। आप शायद पटना के रहने वाले हैं, तो यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह होगा। यदि होता आप पटना के रहने वाले हैं तब पूर्ण विराम लग जाता है। यहाँ पर ये सही उत्तर होगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा नहीं है? ए ऑप्शन है गुच्छा, बी ऑप्शन है कुंज, सी ऑप्शन है मकान, डी ऑप्शन है मंडल। देखिए, पिछली क्लास में पिछला जो practice set सॉल्व किया गया उसमें सारी संज्ञा मैंने एक्सप्लेन की है, तो आज सिर्फ समूहवाचक संज्ञा बताऊंगी। समूहवाचक संज्ञा का अर्थ है जिस भी संज्ञा में किसी व्यक्ति या वस्तुओं के समूह का बोध हो जाए तो क्या हो जाएगी? समूहवाचक संज्ञा। गुच्छा क्या है? जैसे कि अंगूर का गुच्छा, मतलब किसी वस्तु का समूह होगा तो गुच्छा हो जाएगा। कुंज लताओं का, जैसे ये भी ढेर हो गया, ये भी मंडल भी समूहवाचक। किंतु मकान कैसा है? मकान कौन सी संज्ञा में आएगा? जातिवाचक संज्ञा में। कौन सी संज्ञा? जातिवाचक संज्ञा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तीन प्रश्न है ग्यारह से तेरह तक। पद्यांश को पढ़ करके उत्तर देना है। आपके प्रश्न में या तो पद्यांश आएगा तो गद्यांश आएगा। इसको करने का तरीका हर बार मैंने एक ही बताया है। आप सबसे पहले पद्यांश को रीड करिए, कुछ भी हो, गद्यांश दिया गया हो पद्यांश दिया गया हो, रीड करिए, दोबारा फिर आकर के प्रश्न पढ़िए और प्रश्न पढ़ने के बाद जब दोबारा रीड करेंगे आप अंडरलाइन करके तुरंत आंसर पा जाएंगे। सबसे पहले मैं रीड करती हूँ, फिर हम लोग प्रश्न सॉल्व करेंगे। आज बरसों बाद उठी है इच्छा, हम कुछ कर दिखाएं, एक अनोखा जश्न मनाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाएं। आज बरसों बाद सूखे पत्तों पर बसंत ऋतु आई है, विचार रूपी कलियों पर बहार खिल आई है, गहनता की फसल लहलहाई है। शायद इसी कारण आज बरसों बाद उठी है इच्छा, हम कुछ कर दिखाएं, अपना कोरा अस्तित्व जमाएं। ये रहा पद्यांश। इसी के आधार पर तीन प्रश्न हल करने हैं। आपको क्या करना है, पहले प्रश्न पढ़िए सारे और दोबारा से पद्यांश देखिए, उत्तर आपको मिल जाएगा। मैं ऐसे ही सॉल्व करा रही हूँ। कवि के मन में इच्छा उत्पन्न हुई है, कैसी इच्छा उत्पन्न हुई है? ऑप्शन देखिए, कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने की, ऑप्शन बी है मन से बातें करने की, ऑप्शन सी है खुशियाँ मनाने की, ऑप्शन डी अपनी पहचान बनाने की। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? कवि के मन में इच्छा उत्पन्न हुई कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने की। नेक्स्ट है, किन कलियों पर बहार का आगमन हुआ है? ऑप्शन ए है भाव रूपी कलियों पर, ऑप्शन बी है विचारों की कलियों पर, ऑप्शन सी है छोटी नई कलियों पर, या फिर ऑप्शन डी है शुष्क कलियों पर। देखिए इसका सही उत्तर है आ, किन कलियों पर? विचारों, विचारों की कलियों पर क्या हुआ है? बहार का आगमन हुआ है। इस पद्यांश से रिलेटेड अगला प्रश्न है जो कि लास्ट है, सूखे पत्ते प्रतीक हैं, किसके प्रतीक हैं? पतझड़ के हैं, अकाल के हैं, मन के सूनेपन के हैं या शुष्कता के हैं? देखिए इसमें अपना दिमाग नहीं लगाना है, पूछा गया सूखे पत्ते तो हमने लिख दिया पतझड़ के, ऐसा कुछ नहीं है। आप पद्यांश पढ़िए, जो पद्यांश में लिखा है बिल्कुल वही सही होगा, या गद्यांश दिया गया तो जो उसमें लिखा है वही सही है। ठीक है, यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा सूखे पत्ते का प्रतीक है मन के सूनेपन का, option C is correct, right. अगला प्रश्न है, संख्या शब्दों के संख्या बोधक विकारी रूप का नाम है।
जिन भी शब्दों से संख्या का भाव प्रकट हो, संख्या का दिखाया जाए, इंगित करे संख्या को, तो उन विकारी शब्द को कहते हैं संज्ञा, वचन, सर्वनाम या विशेषण। इसको कहते हैं वचन। वचन में क्या होगा, एक वचन या बहुवचन, ऐसे संख्याएं ज्ञात हो सकती है ना। तो शब्दों के संख्यावाचक विकारी रूप को वचन कहते हैं। अब अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द पुर्तगाली भाषा से है? देशज, विदेशज, पुर्तगाली, अरबी, फारसी, सारे शब्द पूछे जाते हैं। एक एक करके सभी को तैयार कीजिए। आप यहाँ पर इस प्रश्न पत्र में जितने टॉपिक देख रहे हैं ना, जिन जिन टॉपिक से प्रश्न आए उन सभी को प्रिपेयर कीजिए। और हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर आप पूरा स्कोर कर सकते हैं, आप निगेटिव मार्किंग से बच सकते हैं, अपना स्कोर बढ़ा सकते हैं। तो हिंदी पे फोकस करके उस पर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। चलिए प्रश्न देखते हैं। पुर्तगाली भाषा का शब्द बताना है, बहादुर है, चाबी है, लिफाफा है या चश्मा है। सबसे पहले बहादुर को देखते हैं, यह किसका है? यह तुर्की भाषा का है। कौन सा है? तुर्की भाषा का है। चाबी पुर्तगाली, चाबी कौन सा है? पुर्तगाली है। लिफाफा फिर किसका है? यह है अरबी, लिफाफा है अरबी का। चश्मा फारसी, याद रहेगा, चश्मा फारसी, लिफाफा अरबी, बहादुर तुर्की। चाबी, बाल्टी, अलमारी, अनानास, फीता, ये सारे किसके हैं? पुर्तगाली शब्द हैं। ठीक है। तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, अगला प्रश्न दिया मैंने। और इस वाक्य में जो तक दिया गया है इसमें कौन सा निपात है? ऑप्शन ए है स्वीकार्य, ऑप्शन बी है निषेधात्मक, ऑप्शन सी है सीमा बोधक या ऑप्शन डी है अवधारण बोधक। अब बताना इसमें कौन सा उत्तर सही है। देखिए यहाँ पर तक दिया गया है, एक लिमिटेशन को दिखा रहा है, मतलब सीमा दिखा रहा है कि तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी है, जब तक राम नहीं आ जाता तब तक प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, एक सीमा दे दी गई है। तो कैसा निपात हो जाएगा? सीमा बोधक। अगला प्रश्न देखते हैं, सतवां प्रश्न है, जिस सर्वनाम में किसी निश्चित वस्तु का बोध ना हो उसे कहा जाता है निश्चयवाचक, निजवाचक, अनिश्चयवाचक या फिर प्रश्नवाचक। देखिए प्रश्न में ही किसी किसी प्रश्न में ही उत्तर मिल जाता है और यहाँ पर भी यही है, सर्वनाम से किसी निश्चित वस्तु का बोध जिससे नहीं होता है तो निश्चित नहीं है मतलब अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा, सिंपल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण पदबंध है? रात को पहरा देने वाला, चांद से भी प्यारा, दैव का मारा वह या जमीन पर लौटते हुए।
इसमें कौन सा विशेषण है? देखिए, विशेषण पदबंध क्या होते हैं? किसी संज्ञा की विशेषता बताने वाले जो पद समूह होते हैं उन्हें विशेषण पदबंध कहते हैं। और यहाँ पर चांद से भी प्यारा ऑप्शन जो बी है वो इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, श्याम ने राम से पत्र डैश। आगे हमें इस रिक्त स्थान को पढ़ना है, मतलब भरना है। और इस वाक्य में जो रिक्त अंश है इसमें पढ़ना की जो क्रिया है, जो पढ़ना क्रिया है, इसके किस रूप का प्रयोग होगा वो बताना है। पहला है पढ़वाया, दूसरा है पढ़वाता, तीसरा है पढ़ाना और चौथा है इनमें से कोई नहीं। राम, श्याम ने राम से पत्र पढ़वाया, ये तो उसका सही उत्तर है। पढ़वाया कौन सी क्रिया होती है? प्रेरणार्थक क्रिया। जब कोई कार्य किसी और को करने के लिए प्रेरित किया जाता है तो वो कौन सी क्रिया हो जाती है? प्रेरणार्थक क्रिया। यहाँ पर कौन सी क्रिया फिल की जाएगी? प्रेरणार्थक पढ़वाया। राम ने श्याम से, श्याम ने राम से पत्र पढ़वाया। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस शब्द में स्त्री प्रत्यय जो है आइन, इसका प्रयोग नहीं किया गया है? चलिए देखते हैं कौन कौन से शब्द हैं। पहला है चौबाइन, दूसरा क्या है ललाइन, तीसरा है सेठानी और चौथा है पंडाइन। अब बताना है इनमें से किसमें प्रयोग नहीं किया गया है। चौबाइन में देखते हैं आइन लगा हुआ है, ललाइन में आइन लगा हुआ है, पंडाइन में लगा हुआ, लेकिन सेठानी में नहीं लगा हुआ। सेठानी में कौन सा प्रत्यय लगेगा? आनी प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय? आनी। नेक्स्ट है वाग युद्ध, इसमें तत्पुरुष समास का कौन सा भेद है? ऑप्शन सबसे पहले देखते हैं हम लोग कौन कौन से ऑप्शन दे दिए गए हम लोग को। करण तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या फिर अपादान तत्पुरुष। सबसे पहले समास विग्रह करेंगे वाग युद्ध का। वाग युद्ध का समास विग्रह क्या होगा? वाक से युद्ध। कौन सा युद्ध? वाक से युद्ध। विभक्ति चिन्ह कौन सा प्रयोग हुआ? से। से किसका होता है? करण। करण से के द्वारा इसका विभक्ति चिन्ह है, तो वाग युद्ध में कौन सा उत्तर सही होगा? करण तत्पुरुष। अगला प्रश्न है, क्रिया का वह रूपांतर जिससे वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध हो कहा जाता है। भाववाच्य, कर्तव्यवाच्य या फिर कर्मवाच्य या फिर इनमें से कोई नहीं। जहाँ पर कर्ता की प्रधानता तो वहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन बी कर्तृवाच्य। अगला प्रश्न है, उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है। अब यहाँ पर बताना है कुशाग्र कौन सा विशेषण है। विशेषण क्या होते हैं? जो विशेषता बताने वाले शब्द होते हैं। जैसे कि ऑप्शन ए है संख्यावाचक, ऑप्शन बी है गुणवाचक, ऑप्शन सी दिया गया है सार्वनामिक और ऑप्शन डी दिया गया है परिमाण बोधक। इनमें से बताना है कौन सा है। देखिए कुशाग्र क्या कर रहा है? गुण बता रहा है, तो कौन सा हो जाएगा? गुणवाचक विशेषण। जो शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, रंग, आकार, स्वभाव या फिर स्थिति आदि का बोध कराते उन्हें क्या कहते हैं? गुणवाचक। जैसे कुशाग्र, बुद्धिमान, ये सब क्या है? गुणवाचक विशेषण है। याद रहेगा।
नेक्स्ट है पंकज, यह किस प्रकार का शब्द है? रूढ़ शब्द है, यौगिक शब्द है, योग रूढ़ शब्द है या इनमें से कोई नहीं है? सबसे पहले समझिए पंकज। पंकज कैसे बना? पंक में जा जोड़ दिया, कैसा बन गया? योग रूढ़ शब्द। अब ये योग रूढ़ शब्द होते क्या हैं? ऐसे शब्द जो यौगिक तो होते हैं परंतु अर्थ के विचार से अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी परंपरा से विशेष अर्थ के परिचायक है। जैसे पंक और जा मिलकर के क्या बना? पंकज, और पंकज का अर्थ क्या हो गया? कमल, जो कि कीचड़ में उत्पन्न हुआ हो। तो इस प्रकार शब्द तो यौगिक शब्द है, अलग-अलग आपस में मिले, लेकिन मिल करके किसी तीसरे तरफ इशारा कर रहे हैं, किसी अगले अर्थ की तरफ इशारा कर रहे हैं, वहाँ पे क्या हो जाएगा? पंकज, योग रूढ़ शब्द। अगला प्रश्न है अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह। जितने भी कारक हैं उन सबके विभक्ति चिन्ह रट डालिए पूरे के पूरे। अधिकरण में क्या होता है? ऑप्शन ए है में, ऑप्शन बी है से, ऑप्शन सी है को या ऑप्शन डी है ने। इनमें से बताना है। अधिकरण का होता है में या पर, में या पर, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्रिया या आधार को सूचित करने वाली संज्ञा या सर्वनाम के स्वरूप को अधिकरण कारक कहते हैं। नेक्स्ट है वह आया हो, इस वाक्य में वर्तमान काल का कौन सा रूप है? अब वर्तमान काल के रूप देखिए सारे कौन कौन से दिए गए हैं। सामान्य वर्तमान, पूर्ण वर्तमान, संभाव्य वर्तमान या फिर संदिग्ध वर्तमान। इनमें से बताने हैं कौन सा है। वह आया हो या कोई निश्चित है, इसमें क्या किया जा रहा है? एक संभावना व्यक्त की जा रही कि वो आया होगा, तो यहाँ पर कैसा हो जाएगा? संभाव्य वर्तमान। Option C is correct, right. अगला प्रश्न है निम्नलिखित शब्द युग्म के सही अर्थभेद का चयन करना है। अंबुज और अंबुद का डिफरेंस क्या है? जा और दा का। ऑप्शन ए है जल और कमल दे दिया गया है, ऑप्शन बी कमल और बादल, ऑप्शन सी है बादल समुद्र, ऑप्शन डी है समुद्र और कमल। इनमें से बताना है। इसका सही उत्तर होगा, जहाँ पर ज़्यादातर शब्दों में देखेंगे जब ज यूज हो यूज़ होगा, माफ़ कीजिएगा, वहाँ पर कमल होगा और द यूज़ होगा तो वहाँ पर बादल होगा। अंबुज के लिए क्या होगा? कमल, अंबुज, जलज, ठीक है, ये क्या होगा? कमल के लिए, अंबुद बादल के लिए। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। जैसे नीरद हो गया, बादल के लिए है, लेकिन नीरज होगा तो कमल के लिए होगा। जा और दा का डिफरेंस याद रखिए। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा अविकारी शब्द है? सबसे पहले अविकारी शब्द क्या होते हैं वो याद करिए। ए है सर्वनाम, बी है अव्यय, सी है विशेषण, डी है संज्ञा। देखिए सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण, अव्यय सभी मैं समझा चुकी हूँ, आप यहाँ पर फिर से देख लीजिए। अविकारी शब्द का अर्थ होता है जिन जिनके क्या होता है, जो शब्द लिंग, वचन, कारक इन सबसे विकृत ना हो, कोई चेंज ना हो इनकी वजह से, वो अविकारी शब्द होंगे। अविकारी शब्द को क्या कहते हैं? अव्यय कहते हैं। अव्यय जैसे वहाँ, जहाँ, ये सब क्या है? अविकारी शब्द हैं, अव्यय।
निम्नलिखित में से किस शब्द में प्र उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? पूछा गया किसका नहीं हुआ है। ऑप्शन है प्रकाश, प्रचार, प्रबल, प्रत्यक्ष। सबसे पहले देखिए प्रकाश, प्रकाश में हुआ है, प्रचार में हुआ है, प्रबल में हुआ है, किंतु प्रत्यक्ष में नहीं हुआ। प्रत्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? प्रति। कौन सा है? प्रति उपसर्ग है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है? लुटेरा में कौन सा प्रत्यय लगा है ये पूछा गया है। ऑप्शन ए है रा, ऑप्शन बी है ईरा, ऑप्शन सी है एरा और ऑप्शन डी है आ। चलिए बताइए इनमें कौन सा होगा उत्तर सही। यहाँ पर है एरा, लुटेरा में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? Option C era, right. Next है, कुछ लड़के खेल रहे हैं। इस वाक्य में जो प्रयुक्त किया गया है कुछ, ये कैसा विशेषण है? सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक या परिमाण बोधक। कुछ क्या दर्शा रहा है? कुछ, कुछ एक परिमाण दिखा रहा है। किसी नाप तोल की वस्तु जो होगी कोई भी, जैसे कुछ लड़के खेल रहे हैं या कुछ ऐसा परिमाण प्रदर्शित करेगा, तब वहाँ पर क्या होगा? परिमाण बोधक विशेषण। मतलब एक निश्चित संख्या नहीं है, कुछ लड़के खेल रहे हैं, इसलिए परिमाण बोधक। वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है। इस वाक्य में जो दिया गया है जो कल आया था, इसमें बताना है कौन सा उपवाक्य है। विशेषण उपवाक्य, संज्ञा उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य या इनमें से कोई नहीं। जो कल आया था मतलब वह आदमी जो आया था उसकी विशेषता बता रहा है, तो कैसा उपवाक्य होगा? विशेषण उपवाक्य, विशेषता बता रहा है। जो आश्रित उपवाक्य विशेषण की तरह प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? विशेषण उपवाक्य। यहाँ इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। ऑप्शन ए, एक एक कर सभी मर गए। ऑप्शन बी, वास्तव में वह बड़ा आदमी है। ऑप्शन सी है, चरखा चलाना चाहिए। ऑप्शन डी है, उसे मुक्तहस्त धन लुटाया उसने। ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन सी और डी तीनों करेक्ट हैं, लेकिन ऑप्शन बी में देखेंगे वास्तव में वह बड़ा आदमी है, ये गलत होगा। वस्तुतः वह बड़ा आदमी है, ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, यदि इस रोग को आरंभ में ही काबू ना किया गया तो यह हो सकता है। डैश करके बीच में दिया गया और रिक्त स्थान में किस शब्द का प्रयोग होगा ये बताना है। नेक्स्ट है, यदि इस रोग को आरंभ में ही काबू ना किया गया तो यह डैश हो सकता है, ये पढ़ चुके हम लोग। इसी में बताना है कौन सा है ऑप्शन। आक्रामक, बी है संक्रामक, सी है अतिक्रामक और डी है अभिक्रामक। देखिए रोग संक्रामक होते हैं, आक्रामक, अतिक्रामक, अभिक्रामक ये नहीं होते। तो रोग अगर यूज़ होगा वो एक प्रकार से संक्रामक रोग होगा। अगला क्वेश्चन एफिडेविट, इसका सही अनुवाद बताना है। ऑप्शन ए है प्रस्ताव, ऑप्शन बी है विवरण, ऑप्शन सी है समायोजन, ऑप्शन डी है शपथ पत्र। एफिडेविट क्या होता है? ये होता है शपथ पत्र। प्रस्ताव को क्या बोलते हैं? रिजोल्यूशन।
प्रस्ताव क्या होगा? रिजोल्यूशन, विवरण, डिस्क्रिप्शन और समायोजन एडजस्टमेंट को कहते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, अब जो यह प्रश्न दिया गया है इसमें पहली संख्या पर जो वाक्य है और छठी संख्या पर है वो निश्चित है। अब इनके बीच में चार भाग बांटे गए हैं, य, र, ल, व। अलग अलग संख्या दी गई है, क्रम सही नहीं लगा हुआ है, इनको पढ़ करके सही क्रम में लगाना है। तो चलिए सबसे पहले रीड करते हैं। आप सबको धोखा, फिर ये बीच के ऑप्शन है और लास्ट में वक्त को नहीं दे सकते। अब इनके बीच में एडजस्ट करना है, धोखा दे सकते हो पर, और दूसरा है दे सकते हैं पर, ल है दे सकते हैं आप खुद को, और वह है खुद को नहीं। मैं सही से रीड कर दे रही हूँ। आप सबको धोखा दे सकते हैं, आप खुद को धोखा नहीं दे सकते। सही करती हूँ मैं इसको। आप सबको धोखा ये दिया गया है दे सकते हैं पर, उसके बाद है खुद को नहीं दे सकते, आप खुद को धोखा दे सकते हैं पर वक्त को नहीं दे सकते। तो इसका ऑप्शन सबसे पहले क्या है, रा दिया गया है, रा के बाद वाह है। देखिए सही उत्तर डी मिल गया है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से बेमेल शब्द का चयन करना है। जैसे कि ऑप्शन दिए गए हैं आभूषण, नागर, अलंकार, जेवर, ये सारे ऑप्शन हैं, इसमें से पहचानना है। देखिए आभूषण, जेवर, अलंकार, ये सब एक ही मेल के शब्द हैं, एक ही प्रकार के शब्द हैं, समानार्थी हैं। किंतु जो नागर है वो क्या है, इनमें से बेमेल है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से एक विकल्प पर्यायवाची शब्दों की दृष्टि से असंगत है, कौन सा है? सबसे पहला ऑप्शन है वाजी, है, घोटक, तुरंग, ये दिया गया है। दूसरा ऑप्शन है लोचन, नयन, चक्षु और दृग। फिर दिया गया है मयूख, रश्मि, प्रभा और अंबर। लास्ट ऑप्शन है निकेतन, भवन, सदन और निलय। इनमें से सबसे पहले ऑप्शन पर जाते हैं। देखिए वाजी है, घोटक और तुरंग, यह किसका पर्यायवाची है? ये सारे सही दिए गए हैं और ये घोड़े के पर्यायवाची हैं। कौन सा? वाजी है, घोटक, तुरंग। अगला है लोचन, नयन, चक्षु, दृग, ये है आँख के पर्यायवाची, आँख या फिर नेत्र के। प्रश्न पत्र के साथ ही सारे पर्यायवाची याद कर लीजिए। मयूख, रश्मि, प्रभा, ये है किरण के, और जो अंबर है ये है कपड़े का, कपड़े का पर्यायवाची है अंबर, और मयूर, मयूख, रश्मि, प्रभा ये किरण के हैं।
तो ऑप्शन सी ही करेक्ट हो जाएगा। अगला ऑप्शन निकेतन, भवन, सदन, निलय है, ये घर का पर्यायवाची है। ऑप्शन कौन सा सही होगा? सी, क्योंकि ये क्या है, ये अलग अलग दिए गए हैं, ये किसी एक ही शब्द के नहीं है पर्यायवाची। अगला प्रश्न है, युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह पद है? अलुक तत्पुरुष का, करण तत्पुरुष का, या फिर संबंध तत्पुरुष का, या फिर संप्रदान तत्पुरुष। देखिए, युद्ध में स्थिर रहने वाला मतलब युधिष्ठिर, कौन सा हो जाएगा? अलुक तत्पुरुष। जिस तत्पुरुष समास में पूर्व पद की विभक्ति का लोप ना हो तब क्या होगा? अलुक तत्पुरुष समास होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं को उनके साहित्य की विधा के साथ सुमेलित करना है। ये आपको रचनाएं याद होनी चाहिए तभी मेल कर सकते हैं, और ये कौन से रचनाकार हैं ये भी याद रखिए। चलिए सबसे पहले मेल करने की कोशिश करते हैं हम लोग। सबसे पहला दिया गया है निर्मला, चिता के फूल, वरदान और भारत दुर्दशा। दूसरी लिस्ट में नाटक है, कहानी है, निबंध और उपन्यास है। निर्मला क्या है? निर्मला है उपन्यास। दूसरा ऑप्शन दिया गया है चिता के फूल, ये क्या है? ये है निबंध। वरदान कहानी है। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक है। आप इसी के प्रकार ऑप्शन देख लीजिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द युग्म असंगत है? ऑप्शन दिए गए हैं सहयोगी, प्रतियोगी। ऑप्शन बी है उद्धत, विनीत। ऑप्शन सी है कायर और निडर। ऑप्शन डी है ज्योति प्रकाश। आपस में देखिए कौन सा है। सहयोगी का प्रतियोगी सही है, उद्धत का विनीत सही दिया गया है, कायर का निडर सही दिया गया है, ज्योति का प्रकाश दे दिया गया है। ज्योति का ही ये समानार्थी है, ज्योति प्रकाश दोनों सेम होते हैं। इसका विलोम फिर क्या होना चाहिए वो याद रखिए, तम, मतलब अंधकार, ज्योति का तम होता है। बाकी सारे विकल्प सही हैं, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, राइट। अगला प्रश्न है, कौन सा प्रश्न त्रुटिपूर्ण, कौन सा वाक्य दिया गया, वाक्यांशों के वाक्यांशों के लिए एक शब्द दिए गए हैं। इन चारों ऑप्शन में से हमें देख के बताना है कौन सा त्रुटिपूर्ण है, कौन सा अशुद्ध है। जिसके आने की तिथि ना मालूम हो, अतिथि, अक्सर करके घर आते हैं और इनको आप अतिथि बोलते हैं, सही दिया गया है। अगला है, जिसके हृदय में दया नहीं है, निर्दय, जिसकी चिंता नहीं हो सकती और श्वेत से उत्पन्न होने वाला, जैसे अंडे से उत्पन्न होने वाला अंडज होता है, वैसे ही श्वेत से उत्पन्न होने वाला स्वेदज होता है। तो यहाँ पर गलत क्या है? ये चिंता रहित, चिंता रहित नहीं होता, अचिंतनीय होता है। जो चिं-, जिसकी चिंता नहीं हो सकती वो अचिंतनीय होगा। अगला प्रश्न है, नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल कांति थी, अलंकार बताना है। पढ़ लीजिए फिर से पंक्ति, नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल कांति थी। इसमें बताना उपमा अलंकार है, रूपक अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है या फिर दृष्टांत अलंकार है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या किया जा रहा है, उपमा दी जा रही है। कैसे उपमा दी जा रही है?
सबसे पहले तो उत्तर इसका उपमा अलंकार है, ये याद रखिए। यहाँ पर कांति जो है, कहाँ गई कांति? हम्म, ये उपमेय है। नीरद क्या है? उपमान है। और यहाँ पर सी मतलब समानता प्रतीत, समानता दर्शाई जा रही है। यहाँ पर किस प्रकार का अलंकार है? उपमा अलंकार है। देखिए अलंकार भी आप लोग सारे पढ़ लीजिए, अलंकार पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अलंकार से भी देखिए पिछली बार पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार था, पूछा गया था। उपमा क्या होता है? जहाँ पर समान धर्म, स्वभाव, गुण या शोभा के आधार पर जब एक वस्तु की दूसरी वस्तु की तुलना की जाती है तब उपमा अलंकार होता है। अब ऐसा नहीं कि दो किन्हीं असमान वस्तुओं में हो जाएगा तुलना, तो जब दो समान वस्तुओं में तुलना की जाती तब वहाँ पर क्या होगा? उपमा अलंकार होगा। और यहाँ पर नवल सुंदर श्याम शरीर की सरजल नीरद सी कांति थी, तो यहाँ पर क्या है, इस प्रकार से उसकी तुलना की जा रही है। अगला प्रश्न है, छंद से संबंधित गणों की संख्या है। ऑप्शन ए है दस, ऑप्शन बी है सात, ऑप्शन सी है आठ या ऑप्शन डी है छः। इनमें से सही उत्तर बताना है। देखिए छंद से संबंधित जो गण होते हैं वो होते हैं आठ। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ए रीति काल, बी भक्ति काल, सी है आदि काल, डी है आधुनिक काल। ठीक है, इसमें से बताना है। देखिए पृथ्वीराज रासो पहले तो किसकी रचना है ये याद रखिए, चंदबरदाई। किसकी है? चंदबरदाई की। यह हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी माना जाता है। हिंदी का प्रथम महाकाव्य, प्रथम मतलब आदि काल का है। कब का है? आदि काल का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनेकार्थक नहीं है, ये हमें बताना है। ठीक है, प्रश्न देख लेते हैं क्या क्या है इसमें। सबसे पहले दिया गया है खग, दूसरा है पाप, तीसरा है अक्ष और चौथा है नाग। इनमें से बताना है किसका अनेकार्थिक नहीं है। किस आ, ये जो पाप है ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, ये नहीं होगा। बाकी क्या है? खग, अक्ष, नाग, ये सारे क्या हैं? अनेकार्थी शब्द हैं। ठीक है, पाप क्या है? नहीं है। खग किसका है? पक्षी है। खग का होता है पक्षी, तारा, बाण, इन सब का। अक्ष का आँख, सर्व, ज्ञान, ये। नग का हाथी और सांप दोनों होता है, पाप का नहीं है। वलय शब्द का अर्थ बताना है। वलय शब्द का मृग की छाल, गोलाकार घेरा, वृक्ष की छाल या फिर आवरण, इनमें से बताना है किसका। देखिए वलय होता है, कोई भी गोलाकार घेरा होगा उसको क्या बोलते हैं? वलय बोलते हैं। अगला प्रश्न है, त्रुटिपूर्ण विकल्प की पहचान कीजिए। और क्या बताना है फिर, मतलब जो ऑप्शन दिए गए उनमें से श्रृंगार का रति है, रौद्र का हास है, स्थायी भाव पूछा गया है। ठीक है, वीर का उत्साह दिया गया है और फिर क्या दिया गया है? विभत्स का जुगुप्सा दे दिया गया है। अब इनमें से बताना है किसका। श्रृंगार का रति होता है। देखिए रौद्र का हास नहीं होता है, ठीक है, रौद्र रस का क्रोध होता है, जबकि हास रस का क्या, हास रस, हास्य का मतलब हास होता है। ठीक है, वीर का उत्साह है, विभत्स का जुगुप्सा है, सही दिया गया है। तो 48 का आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बैल ना कूदे कूदे तंगी, इस कहावत का अर्थ बताना है। ऑप्शन ए है गड्ढे में कूदना, ऑप्शन बी है साहसिक कार्य करना, ऑप्शन सी है स्वामी के बल पर सेवक का साहस, या ऑप्शन डी है वीरता पर विश्वास होना। इसका सही उत्तर बताना है। और बैल ना कूदे कूदे तंगी, इसका है स्वामी के बल पर सेवक का साहस, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। लास्ट प्रश्न है, वाक्य में त्रुटिपूर्ण जो भाग है उसका चयन करना है। ना हो तो भाग यहाँ पर डी दिया गया है, को चिन्हित कीजिए। अब माफ़ कीजिएगा, पूरा प्रश्न है। धनवान को व्यर्थ, ऑप्शन यहाँ पर स्टेटमेंट में देखेंगे, ध्यान को व्यर्थ या बेकार में सहायता देकर कोई लाभ ना होना, और यहाँ पर कोई त्रुटि नहीं है, ऐसा ए बी सी दिया गया है। ध्यान को व्यर्थ, धनवान को व्यर्थ ए है, बेकार में सहायता बी है, देकर कोई लाभ ना होगा सी है, या फिर कोई त्रुटि नहीं। देखिए यहाँ पर धनवान को व्यर्थ सहायता देकर कोई लाभ ना होगा, ठीक है, यहाँ पर त्रुटि किसमें है? बी वाला, क्या होगा? धनवान को व्यर्थ, यहाँ पर व्यर्थ दिया गया है तो बेकार में देने की वही नहीं है, तो त्रुटि यहाँ पे हो जाएगा। धनवान को व्यर्थ सहायता देकर कोई लाभ ना होगा।